जैनब चलो अंदर चलो लेकिन अबबा मैं भी सारा के साथ केल रही हूँ जैनब मैंने कहा ना अंदर चलो पहस ना करो जैनब तुमने आइंदर सारा के साथ नहीं खेलना हाँ जी लेकिन क्यों क्योंके वो हमसे अलग है इसलिए अलग मगर कैसे जैनब मैं कह रहा हूँ न वो हमसे अलग है बहस मत करो और अपने कमरे में जाओ जाओ सारा मुझसे अलग है वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त है काइदे आज़म क्या कहते जैनब काइदे आज़म ये हम कहा है ये तुम्हारा खौब है और मैं तुम्हारे खौब का हिस्सा हूँ आओ मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूँ सारा ये इतनी उदास क्यों है सोचो अगर लोग तुम्हें अलग कहने लगे तो तुम्हें कैसा लगेगा नहीं और अगर इसी तरहां सब अलग होते रहे पाकिस्तान का क्या होगा नहीं जैनब मेरा इरादा पाकिस्तान के लिए ये था कि ये एक ऐसा मुल्क हो जहां सब बराबर शहरी हों जो एक मुझस जिन्दगी गुजार सके इसका कोई हल नहीं है तुम इस नफरत के सिलसले को खत्म कर सकती हो जैनब तुम्हें खुद अपने मुल्क में इनसाफ और इनसानी बराबरी की इफाज़त करनी होगी और अगर मजबूत इमान तन्जीम और अकीदा हो तो सब कुछ मुमकिन है मगर कैसे पहला कदम उठाकर ये फैसला तुम्हें खुद करना होगा जैनब जैनब बेटा बेटा मैं जो तुम्हारे साथ कल गुस्ता हो गया था वो हमसे अलग है अपा वो हमारी तरह एक पाकिस्तानी है और इसने कुछ खलित नहीं किया काइद ने कहा हम सब चाएकोई वीरांग नसर या फिर्की के हो सब एक मुल्के शहरी है हम सब के लिए बराबर हकूग सहूलते और जेमिदारिया है अगर हम एक दुसरे के साथ बिलावजय की दूरिया रखेंगे तो एक मुतहित पाकिस्तान कैसे बनाएंगे तो फिर हम सब अखटे खेले चलो चलो आओ खेले